10.4.3 वैचारिक अपनिवेशी करण उपर हमने देश की अर्थ वैवस्था और अपनिवेशी नीदियों के प्रभाव को देखा लेकिन अपनिवेशी करण इससे और आगे लोगों की सोच पर हावी होने का प्रयास करता है या कैसे? एक उधारन के मदद से समझेंगे इतिहास आदी को जानने समझने का भर्षक प्रयास किया वे भारती संस्कृती और धर्म आदी से काफी प्रभावित भी हुए उन्होंने कमपनी सरकार से आग्रह किया कि पारंपरिक भारती ज्यान और साहित्य के अध्यन को सनरक्षन देना जरूरी है उनके कहने पर संस्कृत कॉलेज और मदर से खोले गए इस विचार के लोग को प्राच वादी कहते हैं प्राच यानि पूर्व अर्थात वे लोग जो पूरी संस्कृती से प्रेरित थे सनरक्रासों के बाद कमपनी के कई और अधिकारी हुए जिनोंने यह माना कि आधुनिक योरोप का ज्ञान ही जानने योग्य है और या अंग्रेजी के माध्यम से ही हो सकता है उनका मानना था कि भारते ज्ञान के परमपरा किसी काम की नहीं है और उस पर धनखर्च करना व्यार्थ है इन्हें आंगलवादी अर्थात अंग्रेजी संस्कृती और सिक्षा से प्रेरित लोग कहते हैं जब अंग्रेजी सरकार के सिक्षा नीती बनी तब आंगलवादी विचार के लोग अधिक प्रभावी रहें इनमें सबसे प्रसिद्य थे थॉमस मैकाले जिनों ने सन 1830 में अपनी सिफारिश प्रस्तुत की मैकाले का कहना था इस बात को सभी मानते हैं कि भारत और अरब के संपूर्ण देशी साहित्य एक अच्छे यूरोपी पुस्तकाले की केवल एक शेल्फ के बराबर ही है यूरोपी का वे इतिहास, विज्ञान और दर्शन की पुस्तकों की तुल्ना में इनमें कुछ भी नहीं है उसका आग्रा था कि भारतियों की भलाई इसी में है कि उन्हें विज्ञान, गडित, पाश्यात्य दर्शन आदि की सिक्षत दी जाए ताकि वे अंध विश्वास और बरबरता से मुक्त हो पाएं मैकाले का आग्रा था कि कुछ चुनेवे भारतियों को अंग्रेजी सिक्षत दी जाएं ताकि वे अंग्रेजी शार्षन के समर्थक बने और अन्य भारतियों को भी सिखाएं उन्होंने कहा हमें सरवाधिक प्यास एक ऐसे वर्ग के निर्माण के लिए करना चाहिए जो हमारे और हमारी बहु संक्यक प्रजा के बीच अनुवादक के रूप में काम करें ऐसा वर्ग जो खून और रंग में भारतिय हो मगर रुची, विचार, नेतिक्ता तथा बुद्धी में अंग्रेज हो यह वर्ग अपनी इस्थानी भाषाओं को परिश्कृत करके उसे आधुनिक विचार वविज्ञान का वाहग बनाए और उसके माध्यम से अपने देशवासियों को भी सिक्षित करें अपनिवेशी करण एक तुल्नात्मकध्यन हमने देखा कि लेटीन अमेरिका, अफरीका, इंडोनेशिया, चीन, भारत आधी अलग अलग प्रकार से अपनिवेशी करण से प्रभावित हुए एक तरह का अपनिवेशी करण लेटीन अमेरिका में देखा जा सकता है लेटीन अमेरिका में रहने वाले अधिकांश मूलनिवासी मारे गए और वहाँ यूरोप के लोग आकर बसे तथा अफरीका से लोगों को दास बनाकर जबर दस्ती वहाँ बसाया गया यूरोपी देश इस तरह बसाये गये उपनिवेशों का अपने फायदे के लिए शोशन करना चाहते थे इसका उपनिवेश के लोगों ने विरोध किया दास प्रथा बेगारी और उपनिवेशिक नीतियों के विरोध में स्वतंतरता आंदोलन सफल रहे एशियाई देश जैसे इंडोनेशिया वह भारत में अपनिवेशी करन लेटीन अमेरिका से भिन्न था यहां यूरोप के देशों ने अपना राज्य इस्थापित किया और इस्थानी अर्थ्वेवस्था को अपने हीतों के अनुरूप बदला किन्तु इंडोनेशिया और भारत में भी फर्क था इंडोनेशिया में जंगल काट कर बागान बनाए गये जिनके मालिक हॉलेंड के लोग थे भारत में भी पहाडी छेत्रों में इस तरह के बागान बने लेकिन बांकी छेत्रों में लगान और व्यापारिक खेती के माध्यम से किसानों का शोशन किया गया सबसे महतुपूर्ण भारत के उद्योगों को पनपने नहीं दिया गया जिससे भारती कपड़ा उद्योगों का विनाश हुआ चीन की कहानी इन सबसे अलग रही वहां शाषक तो चीनी ही बने मगर चीन के विभिन हिसों पर यूरोपी देशों का वर्चस्व था जहां वे शाषन की जिम्मेदारी के बिना वहां के लोगों तथा संसाधनों का दोहन करते रहे इन सब देशों में अपनिवेशी करण के प्रतिरोध की कहानी भी भिन हैं हम खुद लैटिन अमेरिका, चीन, भारत और अफरिका के प्रतिरोध की तुलना कर सकते हैं